तो हेलो हमारे किसान भाइयों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पे। अगर नए आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए कि मतलब ऐसा मांसाहारी मछली कौन सा है जो कि चिकन का वेस्टेज खिला करके कौन कौन सा मछली हम पाल सकते हैं और किसमें प्रॉब्लम है और किसमें प्रॉब्लम नहीं है, वो चीज़ मैं बताने वाला हूँ। तो किसान भाइयों, ऐसा दो ही मछली है जिसको कि आप चिकन का वेस्टेज खिला करके पाल सकते हो। तो कौन कौन सा मछली है? एक है पहले तो मांगुर मछली, दूसरा रूपचंदा मछली है। तो किसान भाइयों, मांगुर मछली भारत में बैन है। मांगुर मछली भारत में बैन है, ये हमको भी पता है, आपको भी पता है और अच्छे से पता है। तो मांगुर मछली अगर मैं बोलूँ तो वो तो आप मत ही पालो मांगुर मछली, क्योंकि मांगुर मछली तो पहले तो बैन है, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। और दूसरी बात कि अगर आप पाल रहे हो, चोरी छिपे पाल रहे हो, अगर ये चीज़ पता चल जाएगा मतलब कि पुलिस के पास, पुलिस कर्मियों के पास, तो या कोई बता दिया तो वो क्या करेंगे पुलिस आके कि आपके मछली को नष्ट करवा सकते हैं, डिस्ट्रॉयड करवा सकते हैं आपके मछली का, आपको पूरी तरह से लॉस हो जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसीलिए मांगुर मछली को ना ही पालें और रूपचंदा मछली को आप आराम से पाल सकते हो, कभी भी कहीं भी कितने भी मात्रा में पाल सकते हो आप रूपचंदा मछली, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। इसका कोई मतलब रूल नहीं है कि भारत में बैन है, ये है, आप पाल सकते हो। और रूपचंदा मछली भी चिकन का वेस्टेज अच्छे से खाती है और बड़े चाव से खाती है, और मांगुर तो खाती ही है, ये तो पता ही है। लेकिन फिर भी मांगुर मछली भारत में बहुत जगह पे पाले जा रहे हैं और अच्छे मतलब धड़ल्ले से पाले जा रहे हैं। मतलब जो होता है machli palan करने के लिए मांगुर मछली हाइब्रिड जो होता है, जो कि जिसके जिसका बैन है भारत में, उस मछली को भी भारत में पाले जा रहे हैं, अभी भी पाले जा रहे हैं और अधिक मात्रा में पाले जा रहे हैं, लेकिन फिर भी उनको फ़ायदा उतना ज़्यादा नहीं हो पाता है। और उस मांगुर मछली जिस तालाब में आप पालते हो उस तालाब में प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट होता है। अब कैसे क्रिएट होता है कि जिस जैसे मान के चलिए कि इस तालाब में मैंने मांगुर मछली दिया, तो मांगुर मछली रहती कहाँ है? मांगुर मछली धरातल पे, मतलब कि जो तालाब है ना उसका नीचे वाला जो सबसे ज़मीन है वहाँ पे रहती है। और आप उसको अगर खिलाओगे, खाना दोगे तो वो तो खा लेगी खाना ऊपर आकर के, लेकिन वो पोटी का नीचे करेगी धरातल पे। तो अगर आपका ज़मीनी धरातल गंदा है ना, गंदा अगर हो गया तो अनेक सारी बीमारियां पैदा स्टार्ट हो जाता है, अनेक सारे बीमारियां पैदा होना स्टार्ट हो जाता है। और रूपचंदा मछली में क्या होता है कि रूपचंदा मछली अगर आप पालोगे तो रूपचंदा मछली वो ना धरातल पे और ना कि पानी के ज़्यादा ऊपर, वो बीच में सर्वाइव करती है। अगर आप उसको खाना खिलाओगे ठीक बात है, अगर वो पोटी कर दी ठीक, तो वो उसका जो पोटी होता है वो पानी में 50% घुल जाता है, उसी टाइम 50% पानी में घुल जाता है और 50% नीचे धरातल पे जाके बैठ जाता है। तो आप पानी चेंज करोगे ना तो वो 50% गंदगी उसी टाइम बाहर निकल जाएगा, बस पानी चेंज करने से। लेकिन मांगुर मछली में ऐसा नहीं है, आप मांगुर मछली में पानी भी चेंज करोगे तो कोई फ़ायदा नहीं होता। सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये हो जाता है क्रिएट। तो मांगुर मछली वाले तालाब में बीमारी होने की संभावना ज़्यादा है। और जिस तालाब में आप मांगुर मछली पाल रहे हो ना, उस तालाब में आपको मांगुर मछली ही बाद में पालना पड़ेगा, आप उसमें दूसरा मछली नहीं पाल सकते हो। और रूपचंदा मछली में क्या होता है कि रूपचंदा मछली अगर जिस तालाब में पाल रहे हो उस तालाब में आप अगर आप बाद में अलग मछली पालना चाहते हो तो उसमें पंगास भी पाल सकते हो, रेहू कतला भी पाल सकते हो, मांगुर भी पाल सकते हो। लेकिन मांगुर वाले तालाब में सिर्फ मांगुर ही पालना पड़ेगा, क्योंकि वो मिट्टी को ख़राब कर देता है। मैंने अभी बताया कि उसका क्या प्रॉब्लम है, मिट्टी को वो ख़राब कर देता है। और तीसरी वजह मांगुर मछली में सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है कि मांगुर मछली मार्केट में उतना मतलब डिमांड नहीं है, मार्केट में उतना डिमांड नहीं है। वो 95 मतलब कि नब्बे पंचानवे रुपया पर केजी के हिसाब से मार्केट में सेल होते हैं। और वही रूपचंदा मछली को आप ले लो तो ये मछली 130, 140, 150 तक मार्केट में आराम से सेल हो जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। इसको ख़रीदने वाला भी ज़्यादा है, क्योंकि आपको भी पता है, हमको भी पता है, जो दिखता है वही बिकता है। और मांगुर मछली कैसा दिखता है ये तो आपको भी पता होगा, थोड़ा सा मतलब अजीब टाइप का दिखता है वो, कोई कोई तो उसको देख के ही मतलब खाने के लिए प्रेफर नहीं करते हैं। और रूपचंदा मछली में क्या होता है कि वो अच्छा दिखता भी है और अच्छा लगता भी है खाने में, तो रूपचंदा मछली को ज़्यादा प्रेफर भी करते हैं खाना। मांगुर मछली आप पाल सकते हो, लेकिन ये हाइब्रिड वाला नहीं, मांगुर मछली हाइब्रिड वाला नहीं पालना है, आपको देसी मांगुर पालना है। देसी मांगुर का भी मार्केट में रेट अच्छा है, वो दिखने में भी थोड़ा मतलब कि हाइब्रिड मांगुर से अलग लगता है दिखने में भी। उसका मार्केट में रेट आप समझ लो ना कि 180 मतलब दो दो ढाई ढाई सौ पर के जी होता है मांगुर मछली, जो देसी मांगुर मछली ओरिजिनल, उसका मार्केट में डिमांड वो ज़्यादा बढ़ता नहीं है। वो एक साल में हाफ के जी तक होगा, एक साल में हाफ के जी सात सौ ग्राम तक होगा, वो ज़्यादा बढ़ता नहीं है। तो उसका मार्केट में डिमांड बहुत ही ज़्यादा है, वो फ़ायदेमंद है वो मछली। तो ये मांगुर, ये देसी, ये मतलब कि मांगुर मछली आप पाल सकते हो, इसको भी आप मतलब कि चिकन का वेस्टेज खिला करके आराम से पाल सकते हो दे, देसी मांगुर को भी। और रूपचंदा मछली तो आप खैर पाल ही सकते हो। तो यही कुछ कुछ मतलब फ़र्क है। और अभी भी पाल रहे हैं देसी मांगुर तो पाल ही रहे हैं और हाइब्रिड मांगुर भी पाल रहे हैं। लेकिन एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि मार्केट में डिमांड ज़्यादा रूपचंदा मछली का है। हाइब्रिड जो मांगुर होता है इसका ग्रोथ भले ही फास्ट हो कि तीन महीने में चार महीने में एक केजी तक आ जाता है। अब इसको एक साल में दो बार मतलब कि हार्वेस्टिंग कर करके तीसरा वाला तालाब में डाल सकते हो। लेकिन रूपचंदा मछली में क्या होता है, एक ही प्रॉब्लम है कि वो आठ महीने में एक बार आपका हार्वेस्टिंग होगा, एक केजी होगा। तो बस यही एक चीज़ प्रॉब्लम है रूपचंदा मछली में, और तो कहीं प्रॉब्लम नहीं है रूपचंदा मछली में, बेनिफिट ही बेनिफिट है।
लेकिन मैं तो यही बोलूँगा आपको कि काहे आप मतलब टेंशन रखोगे दिमाग पे, टेंशन क्यों पालोगे दिमाग पे। अगर आप बड़े लेवल पे Fish farming करना चाहते हो तो उसमें रूपचंदा मछली ही पालन करो। बड़े लेवल पे अगर करना चाहते हो तो रूपचंदा मछली ही पालन करो। ऐसे जिसके पास छोटा तालाब है, एक कट्ठा, दो कट्ठा, चार कट्ठा का, जो कि मनोरंजन के लिए पालना चाहते हैं थोड़ा बहुत मतलब घर में खाने के लिए, तो वो मांगुर मछली एक कट्ठे दो कट्ठे में पाल सकते हैं। लेकिन उनको भी प्रॉब्लम है, अगर पुलिसकर्मियों को पता चल गया तो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, आपका मछली नष्ट करवा सकते हैं, उनका पूरा हक है नष्ट करवाने का, क्योंकि वो भारत में बैन है। और रूपचंदा मछली में ऐसा नहीं है, आप इसको बड़े लेवल तक लेके जा सकते हो रूपचंदा मछली को और अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हो। तो यही सब कुछ कुछ फ़र्क है रूपचंदा और मांगुर मछली में। अब आपके ऊपर मतलब ये बनता है आप क्या चीज़ डिसाइड करना चाहते हो, क्या चीज़ अच्छा होगा, किससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर ये वीडियो मेरा अच्छा लगा आपको तो बड़े भैया सब्सक्राइब करना, लाइक करना और बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि मैं किसी भी वीडियो में बेल आइकन प्रेस करने के लिए नहीं बोला, भूल जाता हूँ, नया यूट्यूबर हूँ, क्या करूँ, भूल जाता हूँ। लेकिन फिर भी आप लोगों ने अच्छा प्यार दिया है, अब बेल आइकन भी प्रेस करना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।